इस एक चीज़ को दूध में डालो, दही आइसक्रीम जैसा बनेगा। आइसक्रीम जैसा परफेक्ट दही जमाने के लिए ना तो पंद्रह मिनट लगते हैं और ना ही एक दो घंटे में ये बन जाता है। इसे बनाने का तरीका और समय एकदम परफेक्ट होगा तभी दही में टेस्ट आएगा। summer में दही दो घंटे में सेट तो हो जाता है, पर टेस्ट बिल्कुल दूध जैसा ही रहता है। भगोने में थोड़ा सा पानी डालकर पानी फेंक दीजिए और एक लीटर फुल फैट दूध ले लीजिए। गर्म होने के लिए रख दीजिए। जब ये गर्म हो रहा है बीच बीच में चलाते रहें, इसके फैट्स अलग ना हो। जहाँ से पहले मैं दही लेती थी वहीं से मुझे ये ट्रिक पता चली थी, उन्होंने ही बताया था। हम इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं जिसकी वजह से ये बहुत अच्छे से थिक सेट होगा। मैंने यहाँ पर एक छोटा सा टुकड़ा ले लिया है फिटकरी का, इसे एलम या फिर त्रुटि भी कहते हैं। बस इस टुकड़े को एक से दो बार इस तरह से घुमा देना है और निकाल लेना है। और अब दूध को गर्म कर लीजिए। हमने फुल फैट दूध लिया है, फिर भी हमें इसे काफ़ी अच्छे से गर्म करना है। कम से कम 100 एम एल दूध को रिड्यूस करना है, मतलब दूध को थोड़ा सा गाढ़ा करना है। दूध में अच्छे से उबाल आ गया है और रिड्यूस भी हो गया है। फ्लेम बंद कर देंगे और इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर आने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है बीच-बीच में चलाते रहिएगा, नहीं तो इसके ऊपर मलाई सेट हो जाएगी। दही सेट करने के लिए कांच का, स्टील का या फिर मिट्टी का बर्तन यूज़ कीजिए। मैं आज कांच के बर्तन में सेट कर रही हूँ। इसमें मैंने दो चम्मच दही डाल दिया है। ये दही फ्रेश होना चाहिए, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। पूरे पॉट में इस तरह से लगा दीजिए। जिस दही से आप दही को सेट कर रहे हैं, मीन्स ये वाला दही थोड़ा सा थिक होना चाहिए, इसमें पानी नहीं होना चाहिए। दूध भी अच्छे से ठंडा हो गया है। इस तरह से उंगली डालकर देखिए, चटके नहीं लगने चाहिए, सिर्फ हल्का सा गर्म लगना चाहिए। दूध को इसमें पलट देंगे, मिक्स कर लीजिए। ढक कर किसी ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर गर्म हो। मैं तो इसे बंद ओवन में रख देती हूँ, वहाँ पे गर्म भी होता है और अंधेरा भी होता है। अंधेरे में और गर्म में ही अच्छा दही सेट होता है। और अब लगभग छः से आठ घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए। बीच-बीच में ओपन करके भी नहीं देखना है और हिलाना भी नहीं है। अगर आप ये दोनों काम करेंगे ना तो दही अच्छे से सेट नहीं होगा। दही बहुत अच्छे से सेट हो गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं इसे फ्रिज में रख दूंगी और उसके बाद दिखाऊंगी। दही ठंडा हो चुका है, इसे कट करके देखेंगे। ये देखिए, ऐसा लग रहा है जैसे आइसक्रीम है, एकदम परफेक्ट सेट हुआ है। पर अगर आपको खट्टा करना है तो इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए नॉर्मल टेम्परेचर पे, एक से दो घंटे में ये खट्टा हो जाएगा। पर अभी ये बिल्कुल मार्केट वाले मलाईदार दही वाला जो टेस्ट होता है ना, बिल्कुल वैसा ही लग रहा है।
गर्मियों में दही पाँच से छः घंटे में सेट हो जाता है, पर अगर खट्टा चाहिए तो आठ घंटे के लिए रख दीजिए। और सर्दियों में दही सेट होने के लिए ओवरनाइट भी लग सकती है और कभी-कभी पंद्रह सोलह घंटे भी लग जाते हैं। एक बार मेरी इस ट्रिक से दही को सेट करके देखिए, हंड्रेड परसेंट दही परफेक्ट बनेगा। इस तरह से बनाइए, एंजॉय कीजिए। Bye bye.